यदुवंशी, जिन्हें यादव या yaduvansh के नाम से भी जाना जाता है, प्राचीन भारत के इतिहास और पौराणिक कथाओं में एक महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। हिंदू धर्मग्रंथों के अनुसार वे राजा यदु के वंशज थे, जो एक महान व्यक्ति और भगवान कृष्ण के पोते थे। यदुवंशियों ने भारतीय उपमहाद्वीप के राजनीतिक, सांस्कृतिक और सामाजिक परिदृश्य को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। यदुवंशियों की उत्पत्ति लगभग 1500 ईसा पूर्व वैदिक काल में मानी जाती है। yaduvansh इस समय के कई प्रमुख क्षत्रिय योद्धा कुलों में से एक था। वे अपनी बहादुरी, सैन्य कौशल और वैदिक समाज में योगदान के लिए जाने जाते थे। हालांकि वैदिक काल के बाद के चरणों में यदुवंशियों का उदय हुआ। यदुवंशियों का भगवान कृष्ण से संबंध उनके ऐतिहासिक महत्व को समझने में महत्वपूर्ण है। भगवान विष्णु के अवतार भगवान कृष्ण ने हिंदू महाकाव्य महाभारत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उनका जन्म यादव वंश में हुआ था और उन्होंने द्वारका शहर को yaduvansh की राजधानी के रूप में स्थापित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। यदुवंशी भगवान कृष्ण के प्रति अपनी भक्ति के लिए जाने जाते थे और खुद को उनका वंशज मानते थे। यदुवंशियों का इतिहास महाभारत की घटनाओं से जुड़ा हुआ है। भगवान कृष्ण पांडवों के करीबी दोस्त और सलाहकार थे, जो अपने चचेरे भाई कौरवों के खिलाफ युद्ध में लगे हुए थे। यदुवंशियों ने युद्ध के दौरान पांडवों का समर्थन किया और उनकी जीत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। हालांकि युद्ध के कारण yaduvansh का पतन भी हुआ। युद्ध के बाद द्वारका में दुखद घटनाओं की एक श्रृंखला सामने आई। भगवान कृष्ण और उनके भाई बलराम यदुवंशियों को अशांति की स्थिति में छोड़कर नश्वर संसार से चले गए। राज्य आंतरिक संघर्षों से त्रस्त था, जो अंततः उसके पतन का कारण बना। ऐसा माना जाता है कि यदुवंशियों ने भयंकर भ्रातृहत्या युद्ध में भाग लिया, जिसके परिणामस्वरूप द्वारका का विनाश हुआ और राजवंश का पतन हुआ। अपनी राजनीतिक शक्ति के पतन के बावजूद यदुवंशियों की विरासत फलती फूलती रही। यादव भारत के विभिन्न हिस्सों में चले गए और मथुरा, राजस्थान और गुजरात जैसे क्षेत्रों में अपने राज्य स्थापित किए। उन्होंने इन क्षेत्रों के सांस्कृतिक और धार्मिक ताने बाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस अवधि के दौरान भगवान कृष्ण और यदुवंशी विरासत को समर्पित कई मंदिरों का निर्माण किया गया। प्राचीन भारत के सामाजिक आर्थिक परिदृश्य पर भी यादवों का महत्वपूर्ण प्रभाव था। वे पशुपालन और गोपालन में अपनी विशेषज्ञता के लिए जाने जाते थे। यादव कृषि में कुशल थे और जिन क्षेत्रों में वे बसे, वहां की समृद्धि में योगदान दिया। यादव समुदाय ने प्रसिद्ध विद्वानों, कवियों और दार्शनिकों को भी जन्म दिया, जिन्होंने भारतीय साहित्य और दर्शन में महत्वपूर्ण योगदान दिया।
समय के साथ यदुवंशी व्यापक भारतीय समाज में समाहित हो गई और उनकी राजनीतिक शक्ति कम हो गई। हालांकि भगवान कृष्ण के वंशज के रूप में उनकी विरासत और भारतीय संस्कृति और इतिहास में उनका योगदान महत्वपूर्ण रहा। यदुवंशियों का आज भी लाखों लोगों द्वारा सम्मान किया जाता है, विशेषकर उनकी ऐतिहासिक उपस्थिति से जुड़े क्षेत्रों में। निष्कर्षतः यदुवंशियों या यादवों का एक समृद्ध और जटिल इतिहास है जो कई सहस्राब्दियों तक फैला हुआ है। वे वैदिक काल के दौरान एक प्रमुख कबीले के रूप में उभरे और भगवान कृष्ण के समय में बहुत प्रसिद्धि और शक्ति हासिल की। महाभारत की घटनाओं के कारण उनके राजनीतिक प्रभाव में गिरावट आई, लेकिन उनकी सांस्कृतिक और धार्मिक विरासत ने भारतीय उपमहाद्वीप को आकार देना जारी रखा। आज यदुवंशियों को भारतीय पौराणिक कथाओं और इतिहास के एक अभिन्न अंग के रूप में मनाया जाता है।